जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले कि UP POLICE के फॉर्म को कैसे फिल करना है। दोस्तों आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे step by step, please video के लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको कंप्लीट जानकारी समझ में आएगी। दोस्तों बिना गलती किए आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन का सेक्शन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपसे पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे कुछ पूछा जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एप्लीकेंट्स फर्स्ट नेम में आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर कर देना है। उसके बाद अगर लास्ट नेम है तो एंटर करेंगे, वरना यहाँ पे आपको एप्लीकेंट्स फुल नेम में आपको यहाँ पे फुल नेम आपका हाई स्कूल की मार्कशीट के अनुसार ही यहाँ पे फिल कर देना है दोस्तों। उसके बाद आपको जन्म तिथि यहाँ पे सिलेक्ट करना, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको फादर्स नेम यहाँ पे भरना है, उसके बाद आपको मदर्स नेम यहाँ पे भर देना है। दोस्तों यहाँ पे आ जाएंगे जेंडर में, जेंडर में जो भी आपका जेंडर है मेल फीमेल उसको यहाँ पे सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपको मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर है एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। उसके बाद मोबाइल नंबर की यहाँ पे कंफर्मेशन देनी, यानी वेरीफाई दोबारा आपको मोबाइल नंबर वही एंटर कर देना। उसके बाद आ जाना है नीचे, आप चाहें तो आधार कार्ड डाल सकते हैं, कोई कंपलसरी यहाँ पे नहीं, आधार कार्ड नंबर चाहे तो डाल सकते हैं, वरना इसको छोड़ सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आपको ईमेल आईडी वाले में जो भी आपकी ईमेल आईडी है उसको सिंपली फिल करेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी को एक बार कंफर्म कर देंगे, वेरीफाई कर देंगे दोबारा एंटर करके। दोस्तों यहाँ नेशनलिटी में आपको सिंपली यहाँ पे इंडियन भर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन में आ जाना है। यहाँ पे पूछ रहा है क्या आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं। दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश से फॉर्म भर रहे हैं तो एस करेंगे, अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी नहीं हैं तो सिंपली आपको नो कर देना है। आपसे यहाँ पे फिर आपका राज्य पूछा जाएगा किस आप राज्य से फॉर्म को फिल कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी में सिलेक्ट करेंगे, अगर आप अदर राज्य से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो दोस्तों आपकी कैटेगरी केवल जनरल ही आएगी। सिंपली यहाँ पे आपको जनरल फिल करके नीचे आ जाना है। दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, इस फॉर्म को भर रहे हैं तो सिंपली आपको एस कर देना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा क्या आप S T S T O B C E W S से बिलोंग करते हैं। अगर बिलोंग करते हैं तो एस करेंगे दोस्तों, अगर बिलोंग नहीं करते तो सिंपली आपको नो करना है। तो यहाँ पे आपका कैटेगरी फिर सिलेक्ट करना होगा। दोस्तों अगर अगर जनरल से आप आते हैं तो सिंपली आप कैटेगरी में यहाँ पे जनरल फिर कर, कर देंगे। अब दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे जो भी candidate S C S T O B C से बिलोंग करते हैं दोस्तों यहाँ पे सिंपली एस करेंगे। एस करने के बाद उनसे दोस्तों पूछा जाएगा कि आपका मूल निवास प्रमाण पत्र मतलब डोमिसाइल सर्टिफिकेट की आपको यहाँ पे जानकारी फिल करनी होती है। दोस्तों सिंपली आपको मूल निवास प्रमाण पत्र का जो भी आपका डोमिसाइल है वो किसने जारी किया है यहाँ पे आपको उसकी जानकारी यहाँ पे दे देनी है। उसके बाद आपका जो डोमिसाइल है वो कब जारी हुआ तो दोस्तों उसकी भी जानकारी यहाँ पे फिल कर देनी है। दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे आपकी जो है वो निवास प्रमाण पत्र एप्लीकेशन का जो लास्ट डेट है दोस्तों अट्ठारह तारीख, उसके बाद का नहीं होना चाहिए और अप्रैल से पहले का आपका जो है निवास प्रमाण पत्र और कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए, वरना आपका ये रिजेक्ट माना जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मूल निवास प्रमाण पत्र के दोस्तों सर्टिफिकेट नंबर मतलब आपका प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे आपको फिल कर देना। उसके बाद आपका होम डिस्ट्रिक्ट क्या है वो मतलब कहाँ से ये जारी किया गया है यहाँ पे सिंपली आपको वो फिल करके आगे बढ़ जाना है। दोस्तों यहाँ पे नीचे आ जाना है और कैटेगरी आपसे पूछ रहा है, आपसे यहाँ पे फिल कर देना कि आपकी कैटेगरी है जनरल ओबीसी एससी। दोस्तों जनरल वाले को बेसिकली वैसे भी कोई भी यहाँ पे सर्टिफिकेट नहीं लगने वाला, तो simply S C S T O B C E W S वालों की ये सारी जानकारी फिल करनी होती है। यहाँ पे ओबीसी की मान लीजिए अगर कोई कैटेगरी है तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। अगर एससी है एसटी है तो सेम वे में उनका भी यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे दोस्तों मांगा जाता है। तो सिंपली आपको कास्ट सर्टिफिकेट किसने जारी किया है उस यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जारी करने की डेट क्या रही है उसको यहाँ पे दे देना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्रमाण पत्र संख्या पूछ रहा है, तो जो भी आपका सर्टिफिकेट नंबर है उसको यहाँ पे एंटर कर देना है। सर्टिफिकेट नंबर भरने के बाद दोस्तों आपको सिंपली एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे भर देना है। दोस्तों जो भी कैटेगरी का एप्लीकेशन नंबर होगी वहाँ पे आवेदन संख्या दिया होगा उसको सिंपली आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद नीचे आ जाएंगे सोलह नंबर में आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप स्वतंत्रता सेनानी है, मतलब आप फ्रीडम फाइटर हैं, अगर हैं तो ऐसा करेंगे, वरना सिंपली आपको यहाँ पे नो फिल करके आगे बढ़ जाना। सत्रह नंबर में आपसे पूछ रहा है क्या आपने उत्तर प्रदेश राज्य में कोई काम किया है, अगर आपके पास कोई आवश्यक प्रमाण पत्र है, अगर है तो ऐसा करेंगे, वरना सिंपली आपको यहाँ पर नो करके नीचे आ जाना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने होमगार्ड में तीन वर्ष की अगर कोई ड्यूटी करी है तो सिंपली अगर करी है तीन साल की ड्यूटी होमगार्ड में तो ऐसा करेंगे, वरना सिंपली आपको नो करके यहाँ पे नीचे आ जाना। दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है उन्नीस नंबर में क्या आप एक्स सर्विस मैन है, अगर एक्स सर्विस मैन है तो ऐसा करेंगे, वरना सिंपली नो करके छोड़ देंगे और यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, यहाँ पे हाई स्कूल और इंटर की बेसिकली जानकारी फिल करनी होती है। यहाँ पे सबसे पहले आपको बोर्ड नेम एंटर करना, जो भी आपका बोर्ड है उस बोर्ड को यहाँ पे सिंपली ऐड कर देंगे। C B S E board, UP board, जो भी आपका बोर्ड रहा उसको एंटर करेंगे। उसके बाद आपको कैलेंडर के माध्यम से आपका पासिंग ईयर यहाँ पे चूज करना होता है हाई स्कूल का। दोस्तों यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से आपको महीना और यहाँ पे वर्ष लिखना होता है, सिंपली आपको डन कर देना है। स्टेटस पूछा जा रहा है, जो भी आपका स्टेटस हो पास यहाँ पे एंटर कर देना। उसके बाद आपका रोल नंबर, जो भी रोल नंबर रहा हो हाई स्कूल का उसको एंटर करना है। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है certificate number, marksheet serial number, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसको सिंपली आपको यहाँ पे मार्कशीट के से देख के यहाँ पे सिंपली फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों इक्कीस नंबर में आपको इंटरमीडिएट यानी ट्वेल्थ की जानकारी यहाँ पे फिल करनी है। दोस्तों उसके बाद आपको आपका इंटरमीडिएट का बोर्ड का यहाँ पे नाम एंटर कर देना, जो भी आपका बोर्ड रहा हो दोस्तों। उसके बाद आपको आपने पासिंग कब किया था, इंटर को कब पास किया था, मार्कशीट पे लिखा होता पीछे, सिंपली आपको महीना और जो भी आपकी जो है ईयर है उसको सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपका रिजल्ट स्टेटस में यहाँ पे सिंपली आपको पास कर देना। उसके बाद आपको रोल नंबर में यहाँ पे जो भी आपका रोल नंबर रहा हो इंटर का उसको सिंपली यहाँ पे फिल करेंगे। आपको सर्टिफिकेट मार्कशीट सीरियल नंबर जो भी आपके पास अवेलेबल हो इंटर का उसको यहाँ पे सिंपली फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है, मतलब ओ लेवल वगैरह के बारे में, क्या आपने नीलेट से ओ लेवल अगर आपने कंप्यूटर का कोर्स किया है, अगर किया है तो इस करेंगे, वरना सिंपली आपको नो कर देना है। यहाँ पे पूछ रहा है क्या आपने दो साल के लिए अगर कोई अगर टेरिटोरियल आर्मी में काम किया है, अगर किया है तो यस करेंगे, वरना सिंपली आपको नो करके आगे बढ़ जाना है। तो अगर आपके पास एनसीसी का बी सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे पूछा जा रहा है, अगर है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पे सभी में नो करके आगे बढ़ जाना। दोस्तों आ जाते हैं एड्रेस में, यहाँ पे आपको सिंपली आपको आपका फुल एड्रेस यहाँ पे फिल करना होता है। तो यहाँ पे पच्चीस ए में आप देख सकते हैं पता संख्या थी। एड्रेस लाइन वन में आपको यहाँ पे आपका एड्रेस फुल फिल करना है। उसके बाद एड्रेस लाइन टू में आप चाहें तो फिल कर सकते हैं। वो दोनों लाइन एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू को मिला के ही फिल करिए तो ज़्यादा बेटर होगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको सिटी विलेज टाउन जो भी आपको यहाँ पे फिल करना है उसको यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी राज्य हो, जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उसको सिंपली यहाँ पे एंटर कर देना है। वहाँ पे दोस्तों फिर उसके बाद आपसे जिला पूछा जाएगा किस जिले से आप बिलोंग करते हो, सिंपली आपको उस जिले को फिल करना है। उसके बाद आपसे पिन कोड पूछा जाएगा, जो भी आपके एरिया का पिन कोड होगा उस पिन कोड को यहाँ पे सिंपली एंटर कर देना। दोस्तों करस्पॉन्डेंस एड्रेस ये है, और अगर आपका correspondence address permanent address same रखना चाहते हैं तो simply same as correspondence address यहाँ पे टिक कर देंगे और आपका एड्रेस जो है वो सेम हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करना है। दोस्तों प्रीव्यू एंड सबमिट करने के बाद आपकी सारी जानकारी यहाँ पे खुल के आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार सारी जानकारी जो आपने फिल किया है उसको सिंपली यहाँ पे आप एक बार स्क्रॉल करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर कोई जानकारी आपको लग रही है कुछ गलत भर दिया है तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे एडिट रिकॉर्ड यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। सिंपली आपको एडिट रिकॉर्ड पे एडिट कर सकते हैं। कोई भी अगर जानकारी अगर गलत फिल हो गई हो तो सिंपली आप इसको यहाँ पे आसानी से यहाँ पे अभी तक एडिट कर सकते हैं। दोस्तों सबमिट करने के बाद आप कोई भी जानकारी को एडिट नहीं कर सकते। दोस्तों अगर आपकी सारी जानकारी यहाँ पे फिल अगर सही करी गई है तो दोस्तों डिक्लेरेशन यहाँ पे घोषणा में आपको जितना भी आपका यहाँ पे कंसेंट दिया सिंपली एक दो तीन चार नंबर आपके सात नंबर तक जितने भी यहाँ पे चेक बॉक्स है उसको चेक बॉक्स पे यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। कंसेंट को चेक करने के बाद सिंपली आपको जो भी यहाँ पे कैप्चा दिया गया होता है उस कैप्चा को सिंपली यहाँ पे आपको यहाँ पे देख के फिल कर देना। उसके बाद सिंपली सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। दोस्तों उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो चलिए यहाँ पे सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे एक्टिवेट थ्रू ओटीपी होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे होगा और यहाँ पे नीचे आपको जो है डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करना, फिर आपके मोबाइल पर जो ओटीपी गया होगा उसको डाल देना है और सिंपली आपको जो भी कैप्चा यहाँ पे दिया गया है उसको कैप्चा भर के सिंपली एक्टिवेट पे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे उसके बाद आप देख सकते हैं पेमेंट का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों आप सभी को चार सौ रुपये का पेमेंट सभी को करना है, general S C S T O B C जितने भी कैंडिडेट सबको पेमेंट जो चार सौ रुपये का करना है। यहाँ पे सिंपली आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे पहले ही बता दिया गया है अगर आपका पेमेंट अगर फेल हो जाता है तो आपको जो है वो चौबीस घंटे इंतजार करना है। दोस्तों उसके बाद आपका पेमेंट वहाँ पे जो सक्सेसफुल हो जाएगा। अगर पैसा कट गया तो आपको इंतजार करना, दोबारा पेमेंट नहीं करना है। उसके बाद आप अपना पेमेंट मेथड यहाँ पे चूज कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग, यूपीआई वगैरह से यहाँ पे चूज करके जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपका एक इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों आपका पेमेंट यहाँ पे सक्सेस हो जाने के बाद आपके सामने पेमेंट कटवा देंगे। उसके बाद आपके सामने ये फोटोग्राफ ऑफ सिग्नेचर का डॉक्यूमेंट का यहाँ पे आपके इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे आप सभी को अपना फोटो सिग्नेचर और जो भी हाई स्कूल की मार्कशीट है, इंटर की मार्कशीट है और जो भी आपका दोस्तों निवास प्रमाण पत्र था और जो आपने जाति प्रमाण पत्र जो आपने लगाया है इसमें उसको यहाँ पे सिंपली दोस्तों स्कैन करके अपलोड करना होता है। दोस्तों यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर कैसे सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है दोस्तों जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगी दोस्तों यहाँ पे हमारे चैनल पे। दोस्तों यहाँ पे डिजी लॉकर से यहाँ ऑप्शन दिया, अगर आप चाहें तो डिजी लॉकर से यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं, लेकिन अभी तक लिंक को एक्टिवेट नहीं किया है। डिजी लॉकर से आप अभी नहीं जो है अपलोड कर सकते हैं कोई भी अपना डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों आपको मैनुअली आपको फोटो सिग्नेचर यहाँ पे आपको अपलोड कर लेना है दोस्तों। उसके बाद आप सभी को यहाँ पे फाइनल सबमिशन एंड नेक्स्ट पे दिखाई दे रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपका रजिस्ट्रेशन नंबर नाम वगैरह होगा। सिंपली आपको प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और आप अपने फाइनल प्रिंट को यहाँ पे सिंपली ले सकते हैं दोस्तों। तो ये कुछ प्रोसेस था ऑनलाइन फॉर्म को फिल करने का। I hope आपको जानकारी समझ में आ गई हो दोस्तों। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर पूछिएगा, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। दोस्तों आपका फाइनल प्रिंट आउट किस प्रकार से दिखाई देगा। दोस्तों आप इसको चाहें तो आप पीडीएफ बना के सेव करके रख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।